नमस्कार विद्यार्थियों, मैं Mukesh Kumar Nagar, Hindi and Sanskrit faculty, Motion Education के Motion Foundation के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो हमारे टेंथ क्लास का, और टेंथ क्लास के अंदर भी ए पोर्शन जिनके चलता है, जिनके बी और ए, जिनमें से क्या होता है कि ए में रुचि, ये, ये जो पोर्शन है उसके अंदर क्या होता है कि जो कृतिका और क्षितिज वाली जो बुक है वो उसके अंदर चलती है और स्पर्श और संचयन में अलग चलती है। तो जिनके क्षितिज और कृतिका जिनके बुक चलती है उनके संधि का टॉपिक उनको पढ़ना है। लेकिन बात यह आती है कि क्या संधि का टॉपिक बी पोर्शन जिनके स्पर्श और संचयन चलता है उन्हें भी पढ़ना होगा? हाँ, तो इसका आंसर मिलेगा आपको कि आपको भी पढ़ना है। क्यों पढ़ना है? क्योंकि इसके पीछे एक ही रीजन है, मैं आपको बता देता हूं। जो संधि का टॉपिक है इसमें क्या होता है कि आपके जो अपठित गद्यांश होता है, जो अपठित गद्यांश होता है उसके अंदर जो क्वेश्चन आता है उस क्वेश्चन में इस संधि के टॉपिक को पूछ सकता है, क्योंकि टेंथ क्लास में उसने ये बोला है कि अपठित गद्यांश। अब अपठित गद्यांश का मतलब यह है कि वो गद्यांश आपने नहीं पढ़ा, अर्थात वो गद्यांश हो सकता है आपने पिछली क्लास में पढ़ा हो, लेकिन आप उस क्लास में उस गद्यांश को नहीं पढ़ रहे हो। तो ये टॉपिक कहता है कि जिस टॉपिक को यहाँ पर आज मैं पढ़ाने वाला हूं ये आपके अपठित गद्यांश के अंदर पूछा जा सकता है, इसलिए ये ए वालों को भी पढ़ना है और अब बी वालों के लिए भी मैंने बता दिया कि बी वालों को क्यों पढ़ना है। तो इसलिए आपको क्या करना है, संधि के टॉपिक को पूरा कंप्लीटली पढ़ना ही होगा, चाहे वो स्वर संधि हो, चाहे वो व्यंजन संधि हो, चाहे विसर्ग संधि हो। ये मेरी गारंटी है कि आपको यहाँ पर एक बार पढ़ने के बाद में कहीं से भी इस टॉपिक को पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, इतनी गारंटी मैं आपको दे सकता हूं। आपको यहां पर जो मैं बताने वाला हूं, जिस ट्रिक के माध्यम से मैं आपको यहां पर समझाने वाला हूं, वो ट्रिक आपको कहीं भी मिलने वाली नहीं है, ये भी मैं आपको बता देता हूं। इसके बाद में आप जब इन क्वेश्चन को, ये जब मैं थ्योरी आप लोगों को पढ़ाऊंगा, जब सब्जेक्टिव तरीके से आप लोगों को यहाँ पर मैं करवाऊंगा, तो ऑब्जेक्टिव तरीके से आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर देने में कोई भी परेशानी नहीं होगी, ये गारंटी मैं आपको दे रहा हूं। आज के बाद इस टॉपिक को पढ़ने की आवश्यकता आपको कभी भी नहीं पड़ेगी, यह आपको गारंटी है भाई, ठीक है। तो बात करते हैं हम संधि की, और संधि में क्या-क्या होता है, संधि कैसे की जाती है, संधि विच्छेद क्या होता है, संधि विच्छेद कैसे किया जाता है, ये सारी बातें आज हम लोग यहाँ पर सीखने वाले हैं।
संधि जो है कितने प्रकार की होती है, संधि तीन ही प्रकार की क्यों होती है, संधि के जो स्वर संधि होती है वो पांच प्रकार की कैसे होती है, पांच प्रकार की संधि को कैसे याद किया जाए, उसमें कौन-कौन से फॉर्मूले वहां पर लगे हुए होते हैं, कौन-कौन से सूत्र वहां पर लगे हुए होते हैं, बिना सूत्र को याद किए भी क्या संधि को बताया जा सकता है, इन सारी ट्रिक को मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूं। आपको पूरे वीडियो को देखना है। एक बात ध्यान से रखिए कि संधि के टॉपिक को कभी भी आप जो है बीच में से पढ़ने की कोशिश नहीं करें, क्योंकि संधि का जो टॉपिक है वो बीच में से आपके समझ में नहीं आएगा। स्टार्टिंग से ही संधि के टॉपिक को पढ़ें और एक-एक पॉइंट को समझें और एक-एक बात को नोट जरूर करें। तो आइए मिलते हैं इस संधि के साथ और संधि के टॉपिक को शुरू करते हैं। आज ये रहा आपका संधि का टॉपिक और संधि के टॉपिक में मैं आपको बोल चुका हूं सम प्लस धी, यानी कि ये जो संधि जो शब्द है, ये जो संधि शब्द है, इस संधि शब्द के अंदर भी उपसर्ग लगा हुआ है, ये संधि शब्द के अंदर भी उपसर्ग लगा हुआ है, ये मैं आपको बता चुका हूं। क्या उपसर्ग है भाई? संधि शब्द के अंदर भी सम उपसर्ग का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। कौन से उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? सम उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। जो सम उपसर्ग है ये एक संस्कृत का उपसर्ग है। कौन से उपसर्ग का? यानी कि ये संस्कृत का उपसर्ग कहा जाता है जो हिंदी में प्रयुक्त किया गया है, हिंदी में इसको लिया गया है। आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि संधि जो है मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती है और संधि की परिभाषा आपको याद होनी चाहिए। जब भी मैंने आपको समास पढ़ाए थे वहां पर भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि जो समास होते हैं वो शब्दों की बात करता है और जो संधि होती है वो वर्णों की बात करता है। जहां पर भी समास की बात आती है वहां पर शब्दों के मेल की बात आती है, वहां पर कारक के मेल की बात आती है, वहां पर अलग-अलग शब्दों की बात की जाती है। लेकिन हमेशा संधि में जो है, संधि के अंदर जो है हमेशा वर्णों की बात की जाती है। बेटा एक बात याद रख लेना, जीवन में कभी भी किसी भी चीज को याद करने का सबसे आसान तरीका है उसकी प्रैक्टिस करना। यानी कि एक बार जब हम उसे सब्जेक्टिव तरीके से उसकी थ्योरी जब हम लोग पढ़ लेते हैं तो क्वेश्चन आंसर करने बहुत जरूरी होते हैं और आपके जो क्वेश्चन आंसर हैं वो क्वेश्चन आंसर इस संधि के टॉपिक से ऑब्जेक्टिव ही आएंगे और ऑब्जेक्टिव तरीके से इसके क्वेश्चन के आंसर को कैसे निकाला जाता है ये तरीका भी आज हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। आपको कहीं भी इस तरीके के बारे में अगर बता दिया जाए तो ये गारंटी है मेरी, आप कभी भी इस क्वेश्चन को भूल ही नहीं सकते, इस इस टॉपिक को भूल नहीं सकते, ये मैं आपको गारंटी देता हूं। आज के बाद जो है कहीं भी आपको संधि पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चलिए बात करते हैं संधि के टॉपिक की और ये रहा हमारा संधि का टॉपिक। संधि के टॉपिक में आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको पेन और नोटबुक लेकर के साथ में बैठना है।
जब भी मैं आपसे बोलूं कि ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को आपको जो है नोट करना है, ये ट्रिक मैंने आपको जो बताई है इस ट्रिक को भी आपको नोट करना है, इस तरीके से आप इस क्वेश्चन के आंसर को निकाल सकते हैं, ये सारी चीजें आप वहां पर नोट करेंगे। ठीक है, अगर आपने एक एक बात को नोट कर लिया तो मैं गारंटी दे रहा हूं कि जितनी संधि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं उनसे कोई भी क्वेश्चन आपका जो यहाँ पर दिए गए जो क्वेश्चन है लास्ट में जो हम अभ्यास प्रश्न जो हम करते हैं वो एक भी क्वेश्चन आपका यहाँ से बाहर जाने वाला नहीं है। आसानी से आप उन क्वेश्चनों के आंसर दे सकते हो। चलिए शुरू करते हैं संधि का टॉपिक। ये रहा हमारा संधि, और ये संधि के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि इसमें जो उपसर्ग है वो क्या है बच्चों। इसमें जो उपसर्ग है वो है सम प्लस धी, अर्थात ये जो सम उपसर्ग है ये किसका उपसर्ग है, ये संस्कृत का उपसर्ग है, और संस्कृत के उपसर्ग को किसमें लिया गया है, हिंदी में लिया गया है। ये आपसे कभी भी नहीं पूछेगा, बात समझ गए। आगे बात करते हैं दो ध्वनियों अर्थात वर्णों की बात यहाँ पर की जाएगी कि परस्पर मेल को क्या कहा जाता है, संधि कहा जाता है। किस तरह से यहाँ पर मिलते हैं वर्ण, जैसे आपने ये दो वर्ण मिलाए और ये दो वर्ण मिलकर के यहाँ पर आ बन गया, इसका मतलब जो है दो वर्णों के मेल से जब तीसरा वर्ण बनता है तो उसे ही क्या कहा जाता है, संधि कहा जाता है। ये एक वर्ण यहाँ पर है, दूसरा वर्ण यहाँ पर है, और दो वर्णों के मेल से जो भी वर्ण बनेगा वो होगी हमारी संधि। तो इसलिए याद रखिएगा, यहाँ पर ये बात हमेशा याद रखनी है कि जब भी दो वर्ण मिलेंगे, जब भी दो वर्ण मिलेंगे वो हमेशा संधि का काम करेगा। अर्थात दो वर्ण मिलने के बाद में जब उनसे तीसरा वर्ण बनकर के आएगा तो वो हमारे लिए किसका काम करेगा, वो संधि का काम करेगा। ठीक है, अर्थात जब दो शब्द, अर्थात जब दो शब्द मिलते हैं तो प्रथम शब्द की अंतिम ध्वनि, यानी कि प्रथम शब्द की अंतिम ध्वनि याद करना भाई, प्रथम शब्द की अंतिम ध्वनि या प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण मिलने वाले शब्द की प्रथम ध्वनि के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। ये बात मैं आपको अभी समझाने वाला हूं थोड़ी देर में। ठीक है, ध्वनियों के मेल से स्वर के साथ स्वर, जैसे राम प्लस अवतार, यहां पर समझ लीजिए आप इसको, यहां पर मैं बता देता हूं। देखिए यहां पर लिखा हुआ है राम प्लस यहां पर लिखा हुआ है अवतार, तो आप ध्यान दीजिए कि इस म के अंदर से मैंने क्या निकाल लिया, अ निकाल लिया। तो यही बात यहाँ पर की गई है कि पहले शब्द के अंतिम वर्ण में से जो भी स्वर निकलता है, व्यंजन निकलता है, जो भी निकलता है, और अंतिम जो शब्द है उसका प्रथम वर्ण ले लिया जाता है, और इन दोनों वर्णों के मेल से जो भी वर्ण बनता है वो हमारा संधि का काम करता है। आगे बात करेंगे हम सारी के सारी, तो आपको यहाँ तक की चीजें याद रखनी है कि पहले वर्ण का अंतिम वर्ण और दूसरे वर्ण का दूस, पहले शब्द का अंतिम वर्ण और दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण जब भी मिलेगा उसके बाद में जो वर्ण बनेगा वो संधि का काम यहाँ पर करता है। अब देखो हमने यहाँ पर क्या-क्या बातें सीखी हैं। यहाँ पर हमने सीखा है कि दो वर्णों के परस्पर मेल से या दो से अधिक वर्णों के परस्पर मेल से क्या बनता है, तीसरा वर्ण बनता है और तीसरा वर्ण ही क्या कहलाता है, संधि कहलाती है। कहने का मतलब ये हुआ कि जो वर्ण हैं, जो वर्ण हैं उनमें ही संधि होगी, शब्दों में कोई संधि नहीं होती है। बात समझ में आ गई? तो ये बातें आपको याद रखनी है। व्यंजन संधि की बात हम उन व्यंजन संधि में करेंगे। जब व्यंजन संधि पढ़ेंगे तो व्यंजन संधि में करेंगे, और विसर्ग संधि जब पढ़ेंगे तो विसर्ग संधि की बात हम किसमें करेंगे, विसर्ग संधि में करेंगे। ठीक है, तो अभी आपको इतना ही समझना है, केवल यहाँ तक का, यहाँ तक का आप लोगों को समझना है कि दो ध्वनियों के मेल से जो स्वर के साथ स्वर का ही अगर मेल होता है तो वहां पर स्वर संधि ही बनती है। इतना आप लोगों को समझना है। देखिएगा आगे यहाँ पर जो संधि है, संधि के यहाँ पर कितने भेद होते हैं, संधि के यहाँ पर तीन भेद होते हैं, ये आपको समझने हैं। पहला होता है स्वर संधि, दूसरा होता है व्यंजन संधि और तीसरा होता है विसर्ग संधि। तो याद रखिएगा संधि के जो मुख्य भेद हैं मैं आपको बताता बता देता हूं। संधि के जो मुख्य भेद हैं, जो संधि के मुख्य भेद होते हैं वो कितने होते हैं, संधि के मुख्य भेद तीन ही होते हैं। फर्स्ट नंबर पर आता है हमारा स्वर संधि, दूसरे नंबर पर आता है व्यंजन संधि और तीसरे नंबर पर आता है हमारा विसर्ग संधि। ये आपको याद रखने होंगे। तो स्वर संधि में हमेशा क्या होता है बच्चों, स्वर संधि में हमेशा स्वर का स्वर से मेल होता है और क्या बनता है, स्वर ही बनता है। तो ये हमारी स्वर संधि की बात हो जाती है खत्म। क्या होता है कि स्वर संधि यानी कि स्वर का स्वर से अगर मेल होता है तो स्वर ही बनता है, तो ये स्वर संधि के अंदर होता है। इसके बाद में बात करते हैं व्यंजन संधि की। तो व्यंजन संधि में क्या होता है, पहले अगर स्वर है तो बाद में अगर व्यंजन है तो भी क्या बनेगा, व्यंजन ही बनेगा। ठीक है, दूसरी बात ये कर रहा है, दूसरी बात ये यहाँ पर कर रहा है कि अगर पहले व्यंजन है, पहले व्यंजन है और बाद में भी अगर व्यंजन है तो भी क्या बनेगा, व्यंजन ही बनेगा। इसके बाद में तीसरी बात ये कर रहा है, अगर पहले व्यंजन है, पहले व्यंजन है और बाद में अगर स्वर है तो भी व्यंजन ही बनेगा। ये तीन फॉर्मूले यहाँ पर आपको व्यंजन संधि में ध्यान रखने होंगे। विसर्ग में क्या होता है, विसर्ग में क्या होता है, स्वर के बाद में विसर्ग होता है, बाद में स्वर हो चाहे व्यंजन हो, उससे कोई फर्क यहाँ पर नहीं पड़ता है। इतनी सारी बातें मैंने आपको यहाँ पर बता दी है, कभी भी आप इस बात को नहीं भूलने वाले हो। एक गारंटी मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ कि स्वर संधि में हमेशा प्लस के पहले भी स्वर होगा और प्लस के बाद में भी स्वर होगा, तो वहां पर इज इक्वल टू स्वर ही बनेगा। इसका मतलब हो गया कि वहां पर स्वर संधि है। बात करते हैं व्यंजन संधि की, तो व्यंजन संधि में क्या होता है, प्लस के पहले स्वर और प्लस के बाद में अगर व्यंजन है तो भी व्यंजन संधि है, प्लस के पहले व्यंजन है बाद में व्यंजन है तो भी व्यंजन संधि है, प्लस के पहले व्यंजन है बाद में स्वर है तो भी व्यंजन संधि का ही उदाहरण होगा। आगे बात समझ में, आगे देखते हैं, स्वर के साथ अगर विसर्ग जुड़ा हुआ है तो वहां पर विसर्ग संधि होगी, हंड्रेड परसेंट वहां पर विसर्ग संधि होगी। तो ये जो दो बिंदियां जो लगाई जाती हैं, इन दो बिंदियों को हम किस नाम से जानते हैं, इन दो बिंदियों को जानते हैं विसर्ग के नाम से। बात याद रहनी चाहिए। इन सभी पॉइंट को आप नोट करें और इन सभी पॉइंट को लिखें अच्छे से और पढ़ें, बार बार रिवाइज करें, नहीं तो भूल जाओगे बच्चों। चलो देखो आगे, ये रहा हमारा स्वर संधि। अब स्वर संधि में क्या होता है, स्वर संधि में क्या होता है कि कितने प्रकार की संधियां होती हैं, स्वर संधि किसे कहते हैं, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ठीक है। बात करते हैं स्वर के साथ में अगर स्वर का ही मेल होता है तो वो हमारी क्या बन जाती है, स्वर संधि बन जाती है। ये मैं आपको यहाँ पर समझा चुका हूँ। अगर स्वर के साथ में स्वर का अगर मेल होता है तो इज इक्वल टू हमारे साथ क्या बन जाती है, स्वर संधि ही बन जाती है। ये हंड्रेड परसेंट राइट बात है। यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है, राम प्लस अवतार वाली बात हम लोग करते हैं। ये राम यहाँ पर है और ये अवतार यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो यहाँ पर राम, यानी कि म में से मैंने साउंड निकाला अ और यहाँ से मैंने ले लिया अ। देखो दोनों ही जगह पर मुझे स्वर मिले हैं और इसके बाद में पीछे बचा हुआ है वतार, और इन दोनों साउंड को अगर मैं यहाँ पर ले लेता हूँ तो ये क्या मिलके बना आ, और आ भी यहाँ पर क्या है, स्वर है। इसका मतलब ये हुआ अगर स्वर का स्वर से मेल होता है, स्वर का स्वर से मेल होता है और स्वर ही बनता है तो वहां पर कौन सी संधि होती है, वहां पर कौन सी संधि होती है, वहां पर स्वर संधि होती है। यही बात यहाँ पर समझाई गई है। तो कर लोगे, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। ये सारी के सारी चीजें मैं आपको एक एक पॉइंट यहाँ पर क्लियर करता हुआ चल रहा हूँ, तो आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा देख लें कि अगर स्वर का स्वर से मेल होता है तो स्वर संधि होती है। हिंदी में स्वर जो होते हैं वो कितने होते हैं, ग्यारह स्वर होते हैं, याद रखना भाई। और ये सारे के सारे स्वर यहाँ पर दिए गए हैं। व्यंजन प्राय स्वर की सहायता से ही बोले जाते हैं। जो व्यंजन होते हैं, व्यंजन हमेशा स्वर की सहायता से ही बोले जाते हैं। व्यंजन बिना स्वर की सहायता से कभी पूरे नहीं हो सकते। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिखा क, अगर इस क की बात करता हूँ तो ये इस क के अंदर क प्लस अ जुड़ा हुआ है, इसलिए मैंने इसको पढ़ा है क, यानी कि बिना स्वर के कोई भी व्यंजन पूरा नहीं हो सकता, इसलिए व्यंजन हमेशा स्वर की सहायता से ही बोला जाता है। तो बात समझ में आ गई। अगर स्वर का मेल स्वर के साथ किया जाता है, स्वर का मेल स्वर के साथ किया जाता है और is equal to में अगर स्वर ही बनता है तो वहां पर स्वर संधि ही होती है। बात समझ में आ गई। आगे पढ़ते हैं। ये रही हमारी स्वर संधि। अब स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, तो यहाँ पर दिए गए हैं कि स्वर संधि के जो है पांच प्रकार होते हैं और पांच प्रकार कौन-कौन से होते हैं ये हमें सीखना है। पांच प्रकार कौन-कौन से होते हैं? सबसे पहले दीर्घ संधि होती है। भैया दीर्घ संधि के बाद में दूसरी संधि होती है गुण संधि, दूसरी संधि, दूसरी संधि गुण होती है, तीसरी संधि हमारी क्या हो जाती है, वृद्धि संधि हो जाती है और फोर्थ नंबर की संधि होती है यण संधि और फाइव नंबर की संधि होती है अयादि संधि। तो ये बातें आप लोगों को याद रखनी है कि यहाँ पर जो स्वर संधि है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि स्वर का अगर स्वर से मेल होता है, स्वर का स्वर से मेल होता है और स्वर ही बनता है तो वहां पर कौन सी संधि होती है, वहां पर स्वर संधि होती है। और स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, स्वर संधि के कितने प्रकार होते हैं, स्वर संधि के पांच प्रकार होते हैं। सारे के सारे प्रकार आपके सामने लिखे हुए हैं। ये पहला प्रकार है दीर्घ संधि, दूसरा प्रकार है गुण संधि, तीसरा प्रकार है वृद्धि संधि, फोर्थ नंबर का है यण संधि और फाइव नंबर का है अयादि संधि। आपको याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जब एक बार इन्हें पढ़ोगे, पढ़ने के बाद में आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। और यहीं पर समझ लेते हैं हम इन संधियों के बारे में। देखो दीर्घ संधि में क्या होता है, दीर्घ संधि में तीन फॉर्मूले चलते हैं। एक तो होता है आ, और एक होता है बड़ी ई, और एक होता है हमारा यहाँ पर बड़ा उ। बस इन तीनों वर्णों को हम यहाँ पर पढ़ते हैं। ये हमारे दीर्घ संधि का मामला यहाँ पर बैठ जाता है। अगर किसी भी जगह पर आपको, किसी भी जगह पर आपको अगर इन तीनों स्वरों में से बना हुआ कोई भी मिल जाए तो वहां पर हंड्रेड परसेंट वहां पर कौन सी संधि होती है, दीर्घ संधि होती है। कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। गुण संधि में हम किसको पढ़ते हैं, गुण संधि में पढ़ते हैं ए को, और गुण संधि में पढ़ते हैं हम किसको, ओ को। अगर कहीं पर भी इन दोनों में से किसी की भी एक मात्रा अगर आपको मिल जाती है तो वहां से अगर संधि हो, विच्छेद होता है, वहीं से संधि विच्छेद यानी कि सार्थक संधि विच्छेद अगर वहीं से किया जाता है तो वहां पर हंड्रेड परसेंट कौन सी संधि होती है, वहां पर हंड्रेड परसेंट गुण संधि होती है। ठीक है, वृद्धि संधि की बात अगर करते हैं तो वृद्धि संधि में हमारा ये जो ए है ये बड़े ए में चेंज हो जाएगा और ओ है ये हमारे बड़े ओ में चेंज हो जाएगा। ठीक है, कहीं भी अगर यहाँ पर मिलते हैं ये बड़ा ए और बड़ा ओ और कहीं भी इनकी मात्राएं मिलती हैं और वहीं से अगर संधि विच्छेद होता है तो वो हमारी वृद्धि संधि में आ जाता है। यण संधि के लिए मैं आपको बता देता हूं, ई या ई के बाद में कोई भी असमान स्वर आता है, कोई भी असमान स्वर अगर आता है, असमान स्वर आता है और तो वो क्या है, ई या ई को हम लोग किसमें चेंज कर देते हैं, ई या ई को हम किसमें चेंज कर देते हैं, असमान स्वर आता है, बात याद रखना, तो ई या ई को किसमें चेंज कर देते हैं, ये में चेंज कर देते हैं और पीछे क्या आता है, स्वर आता है। लेकिन ये ई या ई नहीं आता, इस माइनस का मतलब होता है ई या ई नहीं आता है। उसी तरह से इसका एक फॉर्मूला और है, अगर उ या उ के बाद में, उ या उ के बाद में कोई भी असमान स्वर आता है, कोई भी असमान स्वर आता है तो लेकिन उ या उ नहीं आना चाहिए, उ या उ नहीं आना चाहिए, तो इस उ या उ को किसमें चेंज कर दिया जाता है, वह में चेंज कर दिया जाता है और पीछे क्या आ जाता है, स्वर आ जाता है। ठीक है बच्चों, तो याद रखिएगा पीछे क्या आ जाता है, स्वर आ जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये बात याद रखना, ये फॉर्मूले हैं इसके। अयादि संधि में क्या होता है, अयादि संधि में होता है ए, इसके बाद में होता है ऐ, इसके बाद में होता है ओ और इसके बाद में होता है औ। इनको चेंज किया जाता है। किसमें चेंज किया जाता है, ए को चेंज करेंगे ऐ में, इसके बाद में इसको चेंज करेंगे आए में, और इसके बाद में इसको चेंज करेंगे औ में, और इसके बाद में इसको चेंज करेंगे आओ में। बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो ये आपको याद रखने हैं। ये जो मैंने बातें यहाँ पर बताई है, ये सारी की सारी बातें आपको याद रखनी है और इनसे बाहर कुछ भी नहीं है। ये मान के चलिए कि ये जो मैंने आपको यहाँ पर समझाया है, ये स्वर संधि का पूरा का पूरा डायग्राम यहाँ पर आपके आ चुका है। स्वर संधि इनसे बाहर नहीं है। ये स्वर संधि का मैंने आपको सब कुछ बता दिया। स्वर संधि के एक एक भाग का मैंने आपको यहाँ पर पोस्टमार्टम कर दिया है भैया, ठीक है। और इसके बाहर कुछ भी नहीं है, मैंने सारे तामझाम निकाल करके आपको इसके बता दिए हैं। तो दीर्घ संधि कहाँ होती है, जहां पर इन तीनों वर्णों में से कोई भी एक वर्ण होता है और वहीं से संधि विच्छेद होती है, तो वहां दीर्घ संधि होती है। गुण संधि कहाँ पर होती है, इन दोनों में से होता है। वृद्धि संधि कहाँ पर होती है, इन दोनों में से होता है। यण संधि कहाँ पर होती है और अयादि संधि कहाँ पर होती है। तो ये अयादि संधि की बात कर रहा है और ये इस यण संधि की बात कर रहा है, ये वृद्धि संधि की बात कर रहा है। तो कोई भी दिक्कत हमें यहाँ पर नहीं आनी चाहिए। तो चलिए पढ़ते हैं, हम एक एक संधि को यहाँ पर लेते हैं। पहली संधि यहाँ पर आती है हमारी दीर्घ संधि। अब दीर्घ संधि में मैं आपको बोल चुका हूँ कौन से वर्णों को पढ़ना होता है। सबसे पहले वर्ण है हमारा आ, और दूसरा वर्ण हमारा कौन सा है, बड़ी ई, और तीसरा वर्ण हमारा कौन सा है, बड़ा हु। इन तीनों वर्णों को ही आज हम लोग जो है इस संधि के अंदर पढ़ने वाले हैं। चलिए सबसे पहले क्या-क्या होता है, क्या-क्या नहीं होता है, ये सारी चीजें यहाँ पर दी गई है। तो ई, बड़ा ई और वो लघु या ह्रस्व हो सकता है, और इनमें से कोई भी अगर मिल जाएगा, चाहे छोटा मिले चाहे बड़ा मिले, आगे पीछे कैसे भी मिले, वो बनेगा हमेशा बड़ा ही। तो देखो इन सारी रामायण को समझने के पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर इस फॉर्मूले को एक साथ मैं आपको बता देता हूँ। अ और आ के बाद में अगर क्या आ जाता है, अ और आ अगर आ जाता है तो वहां पर क्या बनता है, आ बनता है। ये पूरा का पूरा फॉर्मूला जो है चार भागों में डिवाइड किया गया है। ये फर्स्ट नंबर का भाग यहाँ पर दिया गया है। पहले नंबर के भाग के अनुसार बात करेंगे, नयन प्लस अभिराम तो क्या बन जाएगा, नयनाभिराम बन जाएगा। कैसे बन रहा है आप यहाँ पर समझ लीजिए। ये नयन शब्द यहाँ पर लिखा हुआ है, नयन शब्द लिखा हुआ है और अभिराम शब्द भी यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब कैसे बना यहाँ पर नयनाभिराम, देखो ये नयन शब्द से मैंने क्या ले लिया, नयन शब्द से मैंने अ ले लिया है और यहाँ से भी मैंने अ ले लिया है। पीछे क्या बचा है भैया, रा विराम बचा हुआ है। इन दोनों अ, अ और अ को मिलाया मैंने तो मेरे साथ आ गया आ और पीछे बच गया मेरा विराम। इसके बाद में आगे क्या बच रहा है, आगे बचा हुआ है नयन। और मैंने आपसे कहा है कि जो भी तीसरा वर्ण बनकर के आता है उस तीसरे वर्ण की मात्रा हमेशा जिस पर हलंत होता है उसके ऊपर ही लगाई जाती है। तो जोड़ दीजिए आप इन तीनों को, क्या बन जाएगा, नए ना, ये आ की मात्रा लगा दी मैंने इस ना के, और पीछे क्या बच गया, भी राम। तो क्या बन जाएगा, नयनाभिराम। तो देखो यहाँ पर नयन और अभिराम मिलकर के क्या बना, नयनाभिराम बन गया। उसी तरह से चरण प्लस अमृत मिलकर के क्या बना, चरणामृत बन जाएगा। स प्लस अवधान मिलकर के क्या बना, सावधान बन जाएगा। इसी तरह से सारी चीजें होती हैं, ठीक है। अब रामानुज है तो राम प्लस अनुज, ये राम प्लस अनुज हो जाएगा, रामानुज हो गया। गीतांजलि, गीत प्लस अंजलि, सूर्यास्त, सूर्य प्लस अस्त, मुरारी, मुर प्लस अरि। एक एक शब्द को आप इस तरह से कर सकते हो, किसी भी शब्द में कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं आने वाली है। एक शब्द में आपको यहाँ पर और बता देता हूँ, एक शब्द और देख लीजिए, एक शब्द और आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। रामानुज को मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ, तो मैंने रामानुज को समझाया तो राम प्लस अनुज यहाँ पर बन रहा है। क्या बन रहा है, राम प्लस अनुज यहाँ पर बन रहा है। तो राम म के अंदर से मैंने क्या निकाल लिया, अ साउंड यहाँ से ले लिया और यहाँ से भी मैंने अ साउंड निकाल लिया, पीछे बचा है नु और यज। इन दोनों साउंड के मिलने से तीसरा साउंड मेरे को क्या बनकर आया, आ। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि अ या फिर आ के बाद में, अ या आ के बाद में अ या फिर अगर आ आता है तो फिर आई बनता है। ये फॉर्मूला चार फॉर्मूले को कवर कर रहा है। तो यहाँ पर पहले फॉर्मूले की बात हम लोग कर रहे हैं, तो देखिए पहले भी अ है, ये पहले अ है, बाद में भी अ है और फिर तीसरा वर्ण भी क्या बन रहा है, आ बन रहा है, ठीक है। और ये कहाँ जोड़ेंगे, जिस वर्ण पर हलंत लगा हुआ है तीसरे वर्ण को वहां पर जोड़ना होता है। तो पीछे नु और ज, आगे है राम और हलंत लगा हुआ है, इसको जोड़ दीजिए, राम आ की मात्रा जोड़ेंगे तो माँ और ये नू और ये ज, तो क्या बन जाएगा? रामानुज। कर सकते हो इस तरह से, किसी भी उदाहरण को कर सकते हो। सूर्यास्त, सूर्य प्लस अस्त, मुरारी, मुर प्लस अरि। अब देखो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, सूर्यास्त में ये सूर्य शब्द मैंने लिखा और इसके बाद में यहाँ पर लिखा है अस्त। यहाँ पर देखो इस ये के अंदर भी आ छुपा हुआ और ये अ यहाँ से ले लिया, दोनों अ को मिलाऊंगा तो आ बन जाएगा। तो देखो ये सूर्य, ठीक है, ये अ तो यहाँ से ले लिया मैंने, पीछे क्या बचा? आधा स और त, क्या बन जाएगा? सूर्यास्त। तो इस तरह से आपको बनाने होते हैं और आसानी से आप इनको कर सकते हो। आगे उदाहरण यहाँ पर आते हैं। हमारा जो अगला फॉर्मूला है वो एक ही फॉर्मूला है और फॉर्मूला कौन सा चल रहा है? अ या आ, अ, अ या आ के बाद में अ या अगर आ में से कोई भी एक आता है तो किस में बदल जाता है? आ में बदल जाता है। यही फॉर्मूला चल रहा है, इसमें से ही डिवाइड हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पहले क्या है? अ है, बाद में क्या है? आ है और बनेगा क्या? आ। तो देखो यहाँ पर कोशिश करो, सबसे पहले है यहाँ पर देवालय। अब देवालय में देखो आ कहाँ पर आ रहा है? व के अंदर से आ रहा है। तो यहाँ से संधि विच्छेद करूंगा तो क्या बन जाएगा? देव प्लस आ, ये ल, ये ये, ठीक है। अब मैं उसको अगर संधि करता हूं तो कैसे बनेगा? देखो ये व के अंदर से अ साउंड निकाल लिया मैंने, तो ये देव अ साउंड यहाँ से निकाला, ये मैंने अ निकाल लिया। यहाँ से मैंने किसको लिया? आ को लिया है, ठीक है। इसके बाद में क्या लगा हुआ है? लय लगा हुआ है। इन दोनों साउंड को अगर मैं मिलाता हूं तो मुझे क्या प्राप्त होता है? आए प्राप्त होता है। इसके बाद में लय लिखा हुआ है, इसके पहले देव लिखा हुआ है और व पे हलंत लगा हुआ है। अब तीसरा वर्ण जहां पर भी बनकर के आता है उस वर्ण की मात्रा हलंत वाले पर जोड़ी जाती है, तो आप जोड़ दीजिए इसे, क्या बन जाएगा? देव, व की मात्रा इस पे जोड़ेंगे तो आ, और फिर ये ल और फिर ये ये, क्या बन गया? देवालय। तो इस तरह से आपको बनाना होता है, कर लोगे, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली। तो यहाँ पर देखो सत्य प्लस आग्रह में तो ये के अंदर से आपने अ साउंड निकाला, यहाँ से आ साउंड निकाला, दोनों को मिलाओगे तो आ बन जाएगा। तो सत्य, अब ये के ऊपर हलंत लगेगा, ये के ऊपर हलंत लगेगा तो ये पे आप हलंत लग रहा है तो इसका मतलब आ यहाँ पर जोड़ोगे तो सत्या, फिर इसको जोड़ दो सत्याग्रह, ये सत्याग्रह आपका बन गया। इसके बाद में रत्न प्लस आकर यहाँ पर बन रहा है तो रत्नाकर बन जाएगा। कुश प्लस आसन यहाँ पर बन रहा है तो कुशासन बन जाएगा। किस तरह से बन रहा है भाई कुशासन? ये कुश और प्लस ये आसन यहाँ पर बन रहा है। देखो भाई यहाँ पर आपने स में से क्या निकाल लिया? अ निकाल लिया, और यहाँ से भी आपने आ, आसन में से भी आ को निकाल लिया। अब देखो यहाँ पर भी इस तरह से आपको करने हैं भाई, ये सारी की सारी चीज़ें जो है एक ही तरीके से चलती है। यहाँ पर देखो आपने अ ले लिया और यहाँ पर आपने आ ले लिया, पीछे क्या बचा हुआ है? सन बचा हुआ है, यहाँ से निकाल लिया। इन दोनों के मिलने से अ पहले है बाद में आ है, ये देखो फॉर्मूला हमारा ये कहता है। इन दोनों के मिलने से भी आई बनता है। पीछे यहाँ पर लिखा हुआ है सन और आगे लिखा हुआ है कुश, ठीक है, अब जिस पे हलंत लगता है उस पे मात्रा इसकी जोड़ी जाती है, तो जोड़ दो भैया, क्या बन जाएगा? कुशासन बन जाएगा। बन गया कुशासन। जो बुरा शासन होता है उसको क्या बोला जाता है? कुशासन बोला जाता है। कर लोगे, कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं आएगी। ठीक है, तो रत्न प्लस आकर रत्नाकर हो जाएगा, सत्य प्लस आग्रह सत्याग्रह हो जाएगा, कुश प्लस आसन कुशासन हो जाएगा। देखते हैं अगला, अब संधि विच्छेद वाली बात की जाती है। अब संधि विच्छेद में क्या बात कर रहा है भैया ये, तो ये सारी चीजें आप लोग कर सकते हो, कोई भी दिक्कत इसमें आपको नहीं आएगी। ठीक है, बहुत आसान है, बहुत बढ़िया है और इन चीज़ों को आपको करना चाहिए भाई। ठीक है, तो देखो आगे बात कर रहा है छात्रावास, संधि विच्छेद करने वाली बात कर रहा है, ये संधि विच्छेद कर रहा है तो छात्रावास। अब देखो यहाँ पर अगर मैं यहाँ से करता हूँ तो छात्राव, छात्राव कोई शब्द नहीं बनता, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, छात्र शब्द लेना पड़ेगा। ठीक है, छात्र शब्द मैंने ले लिया। इसके बाद में अब बाद में वास बच रहा है, लेकिन प्लस के पहले और बाद में अ या आ या फिर अ या आ में से कोई भी एक वर्ण आना चाहिए। तो मैं यहाँ पर अगर अ जोड़ता हूँ, आवास करता हूँ, तो आवास करता हूँ तो आवास कोई शब्द नहीं होता। क्या शब्द होता है? आवास शब्द नहीं होकर के आवास शब्द होता है। तो अ की जगह मुझे क्या करना पड़ेगा, अ की जगह मुझे आ करना पड़ेगा। ये हमारे हिंदी का नियम कहता है। तो यहाँ पर क्या करूँगा मैं, आवास करूँगा, आवास। ठीक है, तो क्या बन जाएगा, छात्र। छात्र, त्र में से मैंने क्या निकाल लिया, अ निकाल लिया, और यहाँ से क्या ले लिया मैंने, आ ले लिया है, और यहाँ पर बचा हुआ है श। इसके बाद में इन दोनों वर्णों के मेल से मेरे पास वर्ण बन करके आता है आ, और यहाँ पर बन गया वास। आगे मिला है मुझे छात्र और हलंत लग रहा है, इसका मतलब इस तरह के ऊपर ही इसकी मात्रा को जोड़ा जाएगा। कर सकते हो इसमें, तो क्या बन जाएगा, छात्रावास। तो ये सारा का सारा फॉर्मूला आपको सीखना है, आप कर सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको यहाँ आने वाली नहीं है। देवानंद में भी वैसे ही है, देव प्लस आनंद हो जाएगा, दीपाधार में दीप प्लस आधार हो जाएगा, प्रारंभ में प्र प्लस आरंभ हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखो प्र, प्र में से अ निकाला और यहाँ से आ निकाला, तो दोनों में आ, दोनों अ और आ मिलकर के आ बना, तो प्रारंभ, प्रारंभ, इस तरह से ये शब्द बनते हैं भाई। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द आता है, अ, अगला फॉर्मूला है हमारा आ के बाद में अ है और तो क्या बन जाएगा, अरे भाई अ आगे हो, अ, अ आगे हो या पीछे हो, आ आगे हो या पीछे हो, बनेगा आ ही बनेगा। तो मैं आपको यही बोल रहा हूं कि कहीं भी आ अगर जुड़ा हुआ है और वहीं से संधि विच्छेद अगर होती है तो वहां पर हंड्रेड परसेंट जो है कौन सी संधि होती है, स्वर संधि होती है, और स्वर में भी दीर्घ संधि होती है। ये बात आपको याद रखनी है। तो चलिए बात करते हैं सेना प्लस अध्यक्ष मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ, एक इनमें से एक को मैं आपको समझा रहा हूँ भैया, ठीक है। ये सेना यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है अध्यक्ष। क्या लिखा हुआ है? अध्यक्ष। समझने की कोशिश करना भाई। देखो ये सारी बातें समझने वाली हैं। सेना में से मैंने क्या निकाल लिया, सेना में से मैंने आ साउंड को निकाला तो न में से आ निकाला तो न आधा बचेगा, मैंने हलंत लगा दिया है। और यहाँ से मैंने निकाला है अ साउंड को, तो ये अ साउंड मैंने निकाल लिया, पीछे क्या बचा? अध्यक्ष बचा है, ठीक है। अब दोनों ही साउंड मेरे पास आ चुके हैं। जब दोनों साउंड मेरे पास आ चुके हैं तो मैं कर सकता हूं इनका पोस्टमार्टम। ये देखो मेरे पास क्या बन करके आया, आ बन करके मेरे पास आया है, पीछे बचा हुआ है दक्ष और आगे बचा हुआ है सेन, ठीक है। और मैं आपसे कह चुका हूं कि जिस पे हलंत लगता है, जिस पे हलंत लगता है तीसरे वर्ण की मात्रा उसके ऊपर ही लगाई जाती है। तो लगा दो भैया यहाँ पर तीसरे वर्ण की मात्रा क्या बनने वाली है, ये तीसरा वर्ण क्या बनने वाला है, से, ये ना, न में आ की मात्रा जोड़ी ना, ये बन गया मेरा अध्यक्ष। क्या बन गया? सेना अध्यक्ष। कर सकते हो इस तरह से, कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं आएगी। उसी तरह से विद्या प्लस अर्थी हो जाएगा, विद्यार्थी हो जाएगा, तथा प्लस अपि तथापि हो जाएगा, युवा प्लस अवस्था युवावस्था हो जाएगा। सारे के सारे उदाहरण एक ही इस तरीके से आप लोग कर सकते हो, किसी में कोई भी दिक्कत यहाँ पर आने वाली नहीं है। वैसे जो इंपॉर्टेंट उदाहरण हैं, इन उदाहरणों को आप आसानी से कर सकते हो, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं होगी। चलिए संधि विच्छेद वाली बात करते हैं। ये कक्षा प्लस अध्यक्ष यहाँ पर दिया हुआ है। देखो यहाँ से अगर संधि विच्छेद करते हैं तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ से करेंगे तो नहीं होगा। तो ये भी आपको देखना है कि पहले जो है ना, प्लस के पहले भी जो शब्द है वो सार्थक है या नहीं है, प्लस के बाद में जो शब्द है वो सार्थक है या नहीं है, ये सारी की सारी चीजें आपको यहाँ पर देखनी होगी। अगर आपने इन बातों का ध्यान रख लिया तो कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं आएगी। तो कक्षा अध्यक्ष वाली बात यहाँ पर की जा रही है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कक्षा में से कक्षा ले लिया और इसके बाद में यहाँ से आ को निकालूंगा तो क्या निकल जाएगा, अध्यापक। यानी कि ये कहता है कि बाद में अ होना चाहिए, तो यही फॉर्मूला यहाँ पर अध्यापक होता नहीं है, क्या होता है यहाँ पर, अध्यापक होता नहीं है, क्या होता है, अध्यापक नहीं होता, क्या होता है भाई, अध्यापक होता है। अध्यापक कोई भी शब्द यहाँ पर नहीं होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो कक्षा प्लस और ये बन गया मेरा अध्यापक, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर अ है, इसके बाद में यहाँ पर आ है, दोनों को मिलाऊंगा आ बन जाता है और आ की मात्रा हमेशा इसके ऊपर जोड़ी जाएगी, यहाँ से ये कैंसिल हो जाता है तो क्या बन जाएगा, कक्षा अध्यापक बन जाएगा। श्रद्धांजलि का क्या बन जाएगा, श्रद्धांजलि का क्या बन जाएगा, श्रद्धा प्लस अंजलि बन जाएगा। क्या बन जाएगा, श्रद्धा प्लस अंजलि। सभाध्यक्ष का सभा प्लस अध्यक्ष बन जाएगा, सभा और अध्यक्ष बन जाएगा। द्वारकाधीश का द्वारका प्लस अधीश बन जाएगा। कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको, इसमें कोई परेशानी आपको यहाँ पर नहीं आने वाली, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला फॉर्मूला है हमारा आ के बाद में अगर आ आता है, देखो यहाँ पर भी आ आ रहा है और यहाँ पर भी आ रहा है, और तो ये बन गया विद्यालय। एक शब्द में आपको यहाँ पर समझा देता हूँ, ये विद्या, ये विद्या यहाँ पर शब्द है और यहाँ पर लिखा हम लोगों ने आले, तो देखो यहाँ पर विद्या में से मैंने क्या निकाल लिया, ये विद, और यहाँ से मैंने ले लिया आ, और यहाँ से ले लिया मैंने आ, और यहाँ पर बच गया लय, और फिर देखो इन दोनों को मिलाने से मुझे प्राप्त हुआ आ, और पीछे क्या है लय, और आगे क्या है विद, और इनसे जो शब्द बनेगा, इनसे जो शब्द बनेगा वो क्या बनेगा, विद्यालय। क्या बनेगा, विद्यालय। तो कर सकते हो आसानी से, कोई भी दिक्कत इसमें आपको नहीं आएगी। देखो महा प्लस आशय महाशय हो जाएगा, प्रतीक्षा प्लस आले, देखो दोनों में आ यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, दोनों आ को मिलाएंगे तो एक ही आ बचेगा, पीछे वाला आ सबका क्या हो जाएगा, क्रॉस हो जाएगा। कब होगा, जब इनको हम लोग संधि करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो श्रद्धा प्लस आलू श्रद्धालु बन जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर देखो विच्छेद वाली बात है, चिकित्सा प्लस आले, तो चिकित्सा, ये चिकित्सा प्लस आले हो जाएगा। कृपांक्षी कृपा प्लस आकांक्षी, मायाचरण माया प्लस आचरण, दयानंद दया प्लस आनंद। कर सकते हो आसानी से। मतलब जब आप इन शब्दों को पढ़ते हो, जब आप इन शब्दों को पढ़ोगे तो भी आसानी से आप इन शब्दों के माध्यम से इसको कर सकते हो। आगे बात करेंगे हम लोग ई या ई की बात करेंगे। ई या ई में भी जो है उसी तरह से किया जाता है। किस तरह से किया जाता है, जिस तरह से हमने अ और आ को किया था। आसानी से कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो रवि प्लस इंद्र क्या बन जाएगा, रविंद्र। अभि प्लस इष्ट का क्या बन जाएगा, अभिष्ट बन जाएगा। विच्छेद करेंगे तो गिरीन्द्र, गिरी प्लस इंद्र हो गया, अधीन का हो गया अधि प्लस इन, कर सकते हो आसानी से। दूसरा फॉर्मूला आता है हरि प्लस ईश, हरीश हो गया, परि प्लस इच्छा, परीक्षा हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है इनमें, उसी तरह से करना है जिस तरीके से मैंने आपको वहां पर बताया था। अगला विच्छेद है अभिप्सा, अभि प्लस ईप्सा, अधीक्षक, अधि प्लस इक्षक। अगला देखो ये रहा हमारा तीसरे नंबर का, तो मही प्लस इंद्र महेंद्र, लक्ष्मी प्लस इच्छा लक्ष्मी इच्छा। अगला है विच्छेद में फणींद्र, फणी प्लस इंद्र, श्रींदु, श्री प्लस इंदु। कैसे हो रहे हैं ये, वैसे ही हो रहे हैं भैया। मही प्लस इंद्र यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ से ई को निकाला मह बचा, यहाँ से बड़ी ई को निकाला, यहाँ से छोटी ई को लिया, और पीछे क्या बचा हुआ है न और द्र, इन दोनों को मिलाएंगे तो भी आपके पास बड़ी ई ही मिलकर के आएगी, और पीछे ये बचा हुआ है, आगे ये बचा हुआ है, इनको जोड़ोगे, हलंत वाले पर मात्रा लगानी है, ये मही और ये द्र, तो महीद्र, इस तरह से बनते हैं। तो सारे के सारे उदाहरण एक जैसे ही हैं, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो नारी प्लस ईश्वर नारीश्वर हो जाएगा, जानकी प्लस ईश जानकीश हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
चले बढ़िए आगे, विच्छेद में रजनी प्लस ईश हो जाएगा, रजनी प्लस ईश। अब आप कहोगे सर ये शब्द कैसे आएंगे हमें, तो इनके लिए आपको प्रैक्टिस करनी ही होगी, बिना प्रैक्टिस के कुछ भी नहीं हो सकता। बार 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 आपको देखना होगा, बार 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 आपको रिवाइज करना होगा, आसानी से आ जाएगा। नदीश प्लस नदी प्लस ईश हो जाएगा, रजनी प्लस ईश, नदी प्लस ईश, नारी प्लस ईश्वर, नारीश्वर, जानकी प्लस ईश, जानकीश। इस तरह से आप प्रैक्टिस करोगे तो आसानी से हो जाएगा, कोई भी दिक्कत इसमें आपको नहीं आएगी। चलिए देखते हैं अब आगे। आगे देखो सारा का सारा जो पैटर्न है ना वह अ वाला पैटर्न ही है, आपको इसमें घबराने वाले बात नहीं है। जो ई वाला जो फॉर्मूला है ना दूसरे नंबर का, ये वही फॉर्मूला है। ई या ई के बाद में अगर कोई सा भी ई या ई आ जाए तो हमेशा वो किस में बदल जाता है, बड़े ई में बदल जाता है। जिस तरीके से हम लोगों ने, जिस तरीके से हम लोगों ने अ वाले को किया था उसी तरीके से आपको ई वाला आप कर सकते हो। इसके भी चार ही फॉर्मूले हैं, लेकिन इस एक ही फॉर्मूले में चार फॉर्मूले मिले हुए हैं, आसानी से किया जा सकता है। चलिए अगला यहाँ पर आता है ऊ वाला फॉर्मूला। यहाँ पर ऊ वाले को कैसे किया गया है, ऊ या ऊ के बाद में को कहीं भी छोटा ऊ हो या बड़ा ऊ हो तो हमेशा बड़ा ऊ ही बनेगा, ये फॉर्मूला कहता है। और इस फॉर्मूले को चार फॉर्मूलों में मैंने डिवाइड किया है। तो यहाँ पर यह पहला फॉर्मूला मैंने अलग से निकाला है, पहले ऊ है बाद में ऊ है। उसी तरह से अ वाले में पढ़ा था तो पहले अ था बाद में भी अ था। इसी तरह से ई वाले को पढ़ा था, पहले ई था बाद में भी ई था। अब छोटे छोटे हैं बड़े बनेंगे, तो वहां पर भी अ अ मिलकर के आ बना था, वहां पर भी ई ई मिलके बड़ा ई बना था, तो यहाँ पर भी ऊ ऊ मिलकर के बड़ा ऊ बन रहा है। देखो यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, भानुदय वाली बात हम लोग कर रहे हैं। तो भानु उदय यहाँ पर समझ लेना भैया, तो ये जो शब्द बना है ये भानु और ये पीछे लगा हुआ है उदय, इस तरह से दिया जाता है। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर करोगे भानु, यहाँ से निकाल लिया आपने उ और यहाँ से भी ले लिया आपने इस उ को भी। अब आपके पास बचा हुआ है दय और आगे आप देख सकते हो क्या बनने वाला है। इन दोनों उ के मिलने से आपके पास जो तीसरा वर्ण बनेगा वो बड़ा उ बनेगा और ये आपका यहाँ पर बन गया है क्या, आपका यहाँ पर बन गया है वही भानुदय। यहाँ पर आप बना रहे हो, क्या बना रहे हो भाई, ये भा ये न और यहाँ पर ये दय, और आपने इस उ को हलंत वाले पर जोड़ दिया तो क्या बन गया, क्या बन गया, ये देखो ये बन गया आपका भानुदय। क्या बन गया, भा भानुदय।
ठीक है, आसानी से किया जा सकता है, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। गुरु प्लस उपदेश गुरु उपदेश बन जाएगा। देखो ऊ में छोटे ऊ की मात्रा, फिर छोटा ऊ मिलेगा, बड़ा ऊ बन जाएगा। तो ये सारी चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। अगला है लघुत्तर, यहाँ पर बड़ा ऊ है, छोटा ऊ और छोटा ऊ मिला तो बड़ा ऊ बन गया, तो लघुत्तर बन जाएगा। कटुक्ति में बड़ा ऊ आ रहा है तो कटु प्लस उक्ति मिलकर के बन जाएगा। कर सकते हो आसानी से। ये यहाँ पर सेकंड नंबर का फॉर्मूला हमारा बनता है और सेकंड नंबर में पहले बड़ा ऊ है, बाद में बड़ा ऊ है, बड़ा ऊ ही बनेगा। देखो यहाँ पर भू प्लस ऊर्ध्व दिया गया है, तो यहाँ पर देख सकते हो आप ये बड़ा ऊ और उसके बाद में भी बड़ा ऊ है। ठीक है, यहाँ से बड़े ऊ को अगर मैं ले लेता हूँ, यहाँ से बड़े ऊ को मैंने ले लिया तो ये बड़ा ऊ मैंने निकाल लिया और यहाँ से भी बड़े ऊ को ले लिया तो पीछे क्या बचा, ये ध और ये, ठीक है, कर सकते हो। इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा, बड़ा ऊ बन जाएगा। आगे क्या है, ध, यहाँ पर देखो क्या बना, भ। अब इसको जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा, ये भू और ये ध, उ। कर सकते हो आसानी से, कोई परेशानी इसमें नहीं आएगी। तो भू प्लस उष्मा भूष्मा बन जाएगा। इसके बाद में अगला है चमू प्लस ऊर्जा, चमू ऊर्जा, और सरयू, सरयू प्लस उर्मी। इनको याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट उदाहरण है ये। अगले आती है हमारे गुण संधि। अब गुण संधि में क्या करना है आपको मैंने बता दिया। गुण संधि में कुछ भी नहीं करना भैया, ये ए और ये ओ, अगर ये कहीं पर भी आ जाए और वहीं से संधि विच्छेद अगर होता है तो वहां पर गुण संधि होती है। तो ये रही आपकी अ या आ के बाद में, तो यहाँ पर लिख रहा हूं मैं अ या आ के बाद में, अ या आ के बाद में क्या आता है, ई या ई अगर आता है तो क्या मिलकर के बन जाता है, ये बन जाता है आपका ए। बस ये आपका पहला फॉर्मूला यहाँ पर कंप्लीट हो गया। देखो यहाँ पर ये पहली बात कर रहा है, अ के बाद में ई आ रहा है तो ए बन रहा है, तो सुर प्लस इंद्र क्या बन जाएगा, सुरेंद्र। स्व प्लस इच्छा क्या बन जाएगा, स्वेच्छा। नेति का क्या हो जाएगा, न प्लस इति। भारतेंदु में भारत प्लस इंदु, ये भारत प्लस इंदु। देखो त में अ है, पीछे ई है, दोनों मिलकर के ए बनेंगे। किसी भी शब्द के ऊपर एक मात्रा अगर लगी हुई है तो हंड्रेड परसेंट वहां पर एक ही मात्रा लगी हुई है, और वहीं से अगर संधि विच्छेद होता है तो वहां पर कौन सी संधि हो जाएगी, गुण संधि हो जाएगी। अगली बात करेंगे यहाँ पर सेकंड नंबर की। ये सेकंड नंबर वाली बात अ के बाद में बड़ा ये आता है तो भी ए बनता है। नर प्लस ईश नरेश, सर्व प्लस इक्षण सर्वेक्षण, गणेश गण प्लस ईश, प्रेक्षा प्र प्लस इक्षा, कर सकते हो आसानी से। ये तीसरा यहाँ पर आ जाता है। तीसरे फॉर्मूले में भी ए बनेगा, महा प्लस इंद्र महेंद्र हो जाएगा, यथा प्लस इच्छा यथेच्छा, राजेंद्र राजा प्लस इंद्र हो जाएगा, यथेष्टा यथा प्लस इष्ट। इनको ही अगर आप बार बार रिवाइज करोगे तो कोई भी यहाँ पर परेशानी नहीं है। अगला फॉर्मूला आता है आ के बाद में ये आ रहा है, राका प्लस ईश राकेश, द्वारका प्लस ईश द्वारकेश, रमेश का रमा प्लस ईश, मिथिलेश का मिथिला प्लस ईश, आसानी से किए जा सकते हैं। इसके बाद में अगला फॉर्मूला ये रहा, पर प्लस उपकार परोपकार, सूर्य प्लस उदय सूर्योदय, प्रोजल का प्र प्लस उज्जवल, ये उज्जवल आपका शुद्ध अशुद्ध में भी पूछा जा सकता है। स उदाहरण का स प्लस उदाहरण आ जाएगा, अंत्योदय का अंत्य प्लस उदय हो जाएगा। सभी में पहले अ होगा, बाद में हु होगा, ओ बन जाएगा। कर सकते हो। आगे देखो, ये अगला फॉर्मूला आता है जल प्लस उर्मी, उर्मी ऐसे लिखते हैं, उड़ा ऐसे लिखते हैं। याद रखना भाई इन शब्दों को, ये शब्द जो है ना थोड़ी सी मिस्टेक कर देते हैं हम लोग, भूल जाते हैं इन शब्दों को। तो जल प्लस उर्मी जलोर्मी, नव प्लस उड़ा नवोड़ा, समुद्रोर्मी समुद्र प्लस उर्मी, जलोर्जा जल प्लस ऊर्जा। इस तरह से याद रखिए। अगला फॉर्मूला ये रहा आपका, महा प्लस उदय महोदय हो जाएगा, यथा प्लस उचित यथोचित हो जाएगा, शारदोपासक शारदा प्लस उपासक और महोत्सव का महा प्लस उत्सव हो जाएगा। किस तरह से इनको एक बता देता हूं, महा प्लस उदय, ये महा प्लस यहाँ पर उदय दिया हुआ है। देखो महा में से मैंने निकाल लिया आ और यहाँ पर लगा हुआ है उ और पीछे लगा हुआ है द, इन दोनों को मिलाने से क्या बनता है मेरे पास, ओ बन करके आता है, पीछे द लगा हुआ है, आगे लगा हुआ है मय। हलंत वाले पर इसकी मात्रा जोड़नी है तो बन जाएगा महोदय। मैंने आपसे कहा था एक मात्रा अगर लगी हुई है इसका मतलब वहां पर गुण संधि होगी। तो कर सकते हो आसानी से सारे के सारे उदाहरण, बहुत ही अच्छे उदाहरण हैं, इनसे बाहर एक भी उदाहरण जाने वाला नहीं है। अगला आता है यहाँ पर, अगला फॉर्मूला है आके बाद में बड़ा वो है तो वही बनेगा, गंगा प्लस उर्मी गंगोर्मी, महा प्लस ऊर्जा महोर्जा, ऊर्जा ऐसे लिखते हैं, उर्मी ऐसे लिखते हैं, ये याद रखनी है आपको। यमुनोर्मी यमुना प्लस उर्मी, महोरु महा प्लस उरु, ठीक है, कर सकते हो। अगला आता है अर वाला फॉर्मूला है, देव प्लस ऋषि देव ऋषि, शीत प्लस ऋतु शीतर्तु, सप्त ऋषि का सप्त प्लस ऋषि, उत्तम ऋण का उत्तम प्लस ऋण। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। शीत प्लस ऋतु वाली बात मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कैसे बनी। तो शीत प्लस ऋतु कैसे बना, ये अर वाली बात कर रहा है। तो यहाँ पर क्या है, शीत, त में से मैंने निकाला अ, अ या आ के बाद में अगर री या री है तो वो क्या बनेगा, वो वहाँ पर अर बन जाएगा। इससे मिलकर के मेरे को क्या प्राप्त हुआ, अर प्राप्त हुआ, ये तू। आगे है यहाँ पर शीत, जोड़ दो इसको तो शी, ये त, त ये अ इसमें त में मिला तो त पूरा हो गया, र अब किसके ऊपर जाएगा, त के ऊपर, शीतर तो बन जाएगा। तो यही तो चीज़ यहाँ पर बन रही है, कर सकते हो आसानी से, कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं आनी चाहिए। इसी बात में आ वाली बात करेंगे तो महा प्लस ऋषि महर्षि हो जाएगा, राजा प्लस ऋषि तो राजऋषि हो जाएगा। बहुत अच्छे उदाहरण हैं, इन उदाहरणों को आसानी से किया जा सकता है, कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं आने वाली है। चलिए बात करेंगे अब यहाँ, यहाँ पर यह है हमारे अभ्यास प्रश्न, जो हमने यहाँ पर दीर्घ संधि पढ़ी है, जो हमने यहाँ पर गुण संधि पढ़ी है, उनके तरीके से जो यहाँ पर हमने सीखा है उनके तरीके से, उन फॉर्मूलों से हम लोग इन प्रश्नों को कर पाते हैं या नहीं, ये हमें सीखना है। और इसी पॉइंट में इन प्रश्नों के अंदर ही मैं आपको ट्रिक भी बता दूंगा जिससे आप आसानी से क्वेश्चन के आंसर को निकाल सकते हो। पहला क्वेश्चन आता है, दो ध्वनियों के मेल को क्या कहा जाता है? ये तो आपको पता है, अगर कहीं पर भी शब्दों का मेल अगर होता है, शब्दों का शब्दों का अगर मेल होता है, शब्दों का अगर मेल होता है तो वहां पर समास वाली बात आ जाती है, ये बात आपको याद है। अगर कहीं पर भी कहीं पर भी ध्वनियों का अगर मेल होता है, ये ध्वनियां कहो भैया, यहाँ पर वर्णों का मेल की बात करो, वर्णों के मेल की बात करो, तो अगर कहीं पर भी होता है तो वहाँ पर संधि वाली बात की जाती है, यह आप आसानी से कर सकते हो। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है और यही चीजें आपको याद रखनी है कि जहां पर भी ध्वनियों वाली बात आ जाए, जहां पर भी वर्णों वाली बात आ जाए, वहां पर आपको क्या करना है, संधि वाला ऑप्शन राइट लगाना है। कर सकते हो। उपसर्ग में तो आपको पता है किसी के भी आगे, देखिए जैसे मैंने यहाँ पर कहा प्रतिदिन, तो ये उपसर्ग वाली बात हो गई, तो उपसर्ग तो हमेशा किसी भी मूल शब्द के पहले लगता है, तो ये उपसर्ग वाली बात हो गई। उपसर्ग तो यहाँ पर ऑप्शन राइट हो नहीं सकता। समास में शब्द मिलते हैं ये भी नहीं हो सकता। प्रत्यय हमेशा मूल शब्द के पीछे लगते हैं और संधि वाली बात यहाँ पर ध्वनियों और वर्णों वाली बात करेंगे तो हमेशा संधि वाली बात ही यहाँ पर की जाएगी। अगला प्रश्न ये कहता है कि संधि मुख्यतः कितने प्रकार की होती है। देखो क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, स्वर संधि के कितने प्रकार होते हैं, तो पांच होते हैं। लेकिन आपसे पूछा है क्वेश्चन यहाँ पर मुख्यतः संधि कितने प्रकार की होती है, तो फिर आपको पांच नहीं बताना, आपको कितने बताने हैं, तीन भेद बताने हैं। दो होते नहीं है, चार होते नहीं है, पांच होते नहीं है, तीन भेद यहाँ पर हो जाएंगे। कर सकते हो आसानी से। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसमें स्वर संधि नहीं हुई है। देखो जगत प्लस ईश हम लोग यहाँ पर करते हैं, ये जगत, जगत प्लस ईश, तो यहाँ पर देखो पहले व्यंजन आ रहा है, इसका मतलब इसमें तो व्यंजन संधि है, इसमें हुई नहीं है। पवित्र में देखो यहाँ पर स्वर संधि किसमें नहीं हुई है, पवित्र में पो प्लस इत्र हो जाएगा, इसमें तो स्वर संधि है, इसका मतलब ये भी राइट है। नैना अभिराम, यहाँ पर बन रहा है नयन प्लस अभिराम, अभिराम यहाँ पर बन रहा है, इसमें भी स्वर संधि है, इसका मतलब ये भी राइट है। अगला है यद्यपि, तो यहाँ पर बना बनेगा यदि प्लस अपि, इसमें भी स्वर संधि हो रही है। इसका मतलब देखो यहाँ पर दीर्घ संधि है, यहाँ पर यहाँ पर अयादि संधि है और इसके बाद में यहाँ पर भी अयादि संधि है। तो आसानी से हम लोग बता सकते हैं, इसमें तो यण संधि है, इसमें अयादि संधि है और इसमें दीर्घ संधि है। तो यहाँ पर नहीं हो रही भाई, तो इस वाले ऑप्शन में, यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में कौन सी संधि हो रही है, इस वाले ऑप्शन में यहाँ पर व्यंजन संधि हो रही है, तो ये ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अगला है, निम्न में से किस शब्द में अ और आ वाली बात वो कर रहा है तो आ का मेल नहीं हुआ है। कृष्णा अर्जुन, कृष्ण प्लस अर्जुन, यहाँ पर तो हो रहा है, ये भी राइट है। सावधान में स प्लस अवधान, ये भी राइट है। विद्यार्थी में विद्या प्लस अर्थी, विद्या प्लस अर्थी, ये भी राइट है। तो उत्तर प्लस अधिकार, तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है, सावधान जो शब्द आ का मेल नहीं हुआ है, अ और आ का मेल नहीं हुआ है, तो कृष्ण प्लस अर्जुन, कृष्ण प्लस अर्जुन, यहाँ पर अ और यहाँ पर भी अ, ये तो बात हो गई। तो विद्या, विद्या प्लस अर्थी, यहाँ पर मेल नहीं हो रहा है, तो इस विद्यार्थी शब्द में अ और आ का मेल नहीं हो रहा है, यहाँ पर किसका मेल हो रहा है, आ और अ का मेल हो रहा है। यहाँ पर आ और अ का मेल होने की वजह से हमारा ऑप्शन ये राइट हो जाएगा। इसमें तो हो रहा है क्योंकि उत्तर प्लस, उत्तर प्लस अधिकार इसमें तो हो रहा है, इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं। यहाँ पर अ और यहाँ पर अ है। स प्लस अवधान, ये अवधान इसमें भी हो रहा है, ये स में से अ और यहाँ पर भी है, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, क्योंकि ये नहीं पूछ रहा है हमसे। कर सकते हो आसानी से, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है गुण संधि का उदाहरण है। मैंने आपको बता दिया था कि महर्षि जहां पर अर बनता है वो गुण संधि का उदाहरण बनता है। यहाँ पर ये यण संधि का उदाहरण है, यहाँ पर ये अयादि संधि का उदाहरण है, ठीक है, और ये हमारा वृद्धि संधि का उदाहरण है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इसमें अर बनेगा, इसका मतलब ये गुण संधि का उदाहरण हो जाएगा। अगला है किस शब्द में गुण संधि है, मैंने बताया <coughs> मैंने बोला था आपको कहीं पर भी एक मात्रा अगर आ जाती है तो वहां पर गुण संधि होती है। भारत प्लस इंदु, इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या बन जाएगा, भारत प्लस इंदु, इसका संधि विच्छेद हो जाएगा, तो यह गुण संधि का उदाहरण होगा। अगला है महा प्लस उदय, क्या बन जाएगा, महोदय। ये तो बहुत सिंपल है, आसानी से कर सकते हो। कैसे बना भैया, ये महा प्लस उदय, यहां से ले लिया मैंने आ, यहां से ले लिया मैंने आ, और यहां से ले लिया मैंने उ, और पीछे क्या बचा द, इन दोनों को मिलाऊंगा तो क्या बन जाएगा ओ, ठीक है, पीछे य और आगे है मह, और इनको जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा महोदय। किया जा सकता है आसानी से, कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। एक ही जाति के लघु और दीर्घ स्वरों का मिलकर के दीर्घ होना किस संधि का उदाहरण होता है भैया, वो दीर्घ संधि होती है। एक ही जाति के, कहने का मतलब है अ से अगर अ मिला या फिर, या फिर आ से अगर आ मिला, या फिर अ से अगर आ से अगर आ मिला, या फिर आ से अगर अ मिला, कैसे भी मिले आ ये बनेगा, इसका मतलब यहाँ पर दीर्घ संधि होगी। अगला प्रश्न क्या कहता है, महेंद्र में एक मात्रा लग रही है, इसका मतलब यहाँ पर गुण संधि हो जाएगा। अगला प्रश्न है संधि का अर्थ क्या है, दो अक्षरों का मेल, दो शब्दों का मेल, दो अक्षरों का मेल या तीसरा अक्षर बनना, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, संधि का हो जाएगा। अगला है निम्न में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा होता है। दीर्घ संधि में मैंने आपको बोला था कहीं पर भी अगर मात्रा लग जाती है देते प्लस अरि, देते प्लस अरि वाली बात यहाँ पर की जाती है। चलिए देखिए इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें क्या मामला है। थोड़ा सा इसका मामला जो है ना अलग जा रहा है। दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है, ये कह रहा है दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है। देवेंद्र में देखो इसका बनेगा देव प्लस इंद्र, तो भैया यहाँ पर तो क्या बन रहा है, गुण संधि का मामला है। यहाँ पर अ और यहाँ पर ई है, इसका मतलब ये तो गुण संधि में चला गया। तो ये तो गुण संधि वाली बात है, दीर्घ संधि वाली बात कर रहा है। सूर्य उदय में ये इसमें भी गुण संधि है, महर्षि में भी गुण संधि है, तो यहाँ पर बन रहा है। ठीक है, क्या बन रहा है, देते प्लस अरि। अब उसने जो शब्द दिया है वही ले लो ना यार, वैसे तो क्या बनना चाहिए, देते प्लस अरि। ठीक है, कैसे भी शब्द दे सकता है, दोनों ही सही हैं। वैसे तो यही शब्द पहले वाला ही राइट होता है। तो यहाँ पर आ का साउंड आ रहा है, इसका मतलब यही शब्द क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, कर सकते हो आसानी से, कोई भी दिक्कत इसमें आपको नहीं आनी चाहिए। तो थर्ड ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला देखो इसमें, अगला प्रश्न क्या कहता है। <coughs> देखो अगला प्रश्न क्या कहता है, अगले प्रश्न में गण प्लस ईश। अगला प्रश्न यह कह रहा है कि गण प्लस ईश में कौन सी संधि होगी। अब हम लोग यहाँ पर बना के देख लेते हैं गण प्लस ईश में कौन सी संधि होगी। देखो यहाँ पर ये गण, ये प्लस ईश, ठीक है, देखो यहाँ पर ये गण, यहाँ से ले लिया मैंने अ और यहाँ पर हो गया ई, इसके बाद में बचा श, इन दोनों के मिलने से क्या बनेगा ए, और पीछे है श और आगे है गण, तो ये बन गया मेरा गणेश। क्या बन गया मेरा गणेश। तो कौन सी संधि हो गई, गुण संधि यहाँ पर हो जाती है। तो मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, गुण संधि कर सकता हूँ आसानी से। अगला क्वेश्चन आता है हिमालय। हिमालय में तो बहुत सिंपल सी बात है, हिम प्लस आले बनता है। क्या बनता है, हिम प्लस आले। क्या बनेगा, हिम प्लस आले। देखो यहाँ पर हिम, मामे से मैंने ले लिया अ साउंड और यहाँ से ले लिया मैंने आ साउंड और पीछे बचा है मेरा लय। ठीक है, अब मैं इसको अगर जोड़ देता हूँ, इन दोनों को मिलाने से मेरे पास आता है आ, पीछे है लय और आगे है हिम। ठीक है, तो जोड़ो भैया, क्या बन जाएगा, हिमालय बन जाएगा। आसानी से किया जा सकता है। और अ और आ मिलकर के आ बनता है, इसका मतलब यहाँ पर कौन सी संधि हो जाएगी, दीर्घ संधि हो जाएगी। अगला प्रश्न है ग्रीस। ग्रीस में कौन सी संधि है, बड़ी की मात्रा लग रही है, इसका मतलब दीर्घ संधि है। अगला प्रश्न आता है भानुदेव, बड़े ऊ की मात्रा लग रही है भैया, बड़े ऊ की मात्रा लग रही है। और मैं आपको बता चुका हूं कहीं पर भी आ, बड़ा ई और बड़ा ऊ अगर आता है, वहीं से संधि विच्छेद की जाती है, तो वहां पर कौन सी संधि होती है, वहां पर दीर्घ संधि का उदाहरण होता है। तो यहाँ पर कौन सी संधि हो जाएगी, दीर्घ संधि हो जाएगी। तो इस तरीके से आप लोगों को संधियां सारी की सारी करनी होती हैं। और जितने मैंने आप लोगों को यहाँ पर संधि के बारे में बताया है, उन संधियों को अगर आपने अच्छे से कर लिया, इन जो क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर करवाए हैं, अगर इन क्वेश्चन को भी आपने अच्छे से कर लिया, जिस तरीके से मैं आपको बताया है, जिस तरीके से आपको यहाँ पर करवाया है, उस तरीके से आप इन क्वेश्चनों को करें, ताकि आपको इन दीर्घ संधि और गुण संधि में कहीं से कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बात रही कि सर इन शब्दों को कैसे सही माने, कैसे गलत माने, हमें तो आता ही नहीं है। इसके पीछे एक ही कारण है, बस आपको क्या करना है, इनकी बार-बार प्रैक्टिस करनी है।
बार बार जब आप इन सब्जेक्टिव तरीके से पहले इन गुण संधि के बारे में पढ़ोगे, उसके बाद में आप दीर्घ संधि के बारे में, यानी कि दीर्घ संधि और गुण संधि के बारे में अगर आप पढ़ लोगे, फिर जब इसके बाद भी इन पंद्रह क्वेश्चन को कर लोगे, आपको कहीं से भी कहीं कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आएगी। तो दीर्घ संधि और गुण संधि का जो मैटर है वो आज हमारा यहीं समाप्त होता है। आगे हम पढ़ेंगे यहाँ पर वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। ठीक है, तो मिलते हैं अगली क्लास में। आज के लिए ये जो क्लास है वो यहीं समाप्त होती है। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।